और अब बात उस खतरे की जिसकी वजह से आधा हिंदुस्तान प्यासा है। बात हम सूखे की कर रहे हैं। अप्रैल का महीना भी शुरू ही हुआ है, मगर इस शुरुआत में हालात इस कदर बिगड़ने लगे हैं कि पानी पर पहरा तक बिठाना पड़ रहा है। सूखे और अकाल की मार से बुंदेलखंड से लेकर मराठवाड़ा तक के गांव के गांव खाली होने लग गए। मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ में पानी को बचाने के लिए हथियारबंद लोग पहरा दे रहे हैं। साफ देख रहे हैं हम कि पानी सोने से भी महंगा यहाँ पर दिख रहा है। पानी को लेकर पहरा जो कि कुदरत की देन है, 70% वाटर कंटेंट है अर्थ में, ये बोला जाता है, लेकिन जल को लेकर हाहाकार की स्थिति किस तरीके से मची हुई है, कितना ये एक मैन मेड डिजास्टर रहा है, क्योंकि हम संभाल नहीं पाए पानी को, पानी का खर्च, पानी की कीमत को समझ नहीं पाए। शायद यही वजह है कि अब पहरा देना पड़ रहा है पानी के आगे। एक एक बूंद के लिए जहां पर संघर्ष है। सूखे का सबसे ज्यादा असर एक तो यहां पर भी देखने को मिल रहा है और दूसरा असर कहीं और पे भी देखने को मिल रहा है, उस जगह आपको लेकर चलेंगे, लेकिन यहाँ के लोगों का क्या मानना है वो आपको पहले सुना देते हैं।
यहाँ हम सर पानी की रखवाली करते हैं।
तो किसकी तरफ से नियुक्त हैं?
हमें नगर पालिका ने नियुक्त करो है अध्यक्ष जी ने।
तो कितने कितने टाइम रुकते हैं आप लोग यहाँ?
हम लोग 8-8 घंटे की ड्यूटी कर रहे हैं। किसान अगल बगल के में जो किसान लगे यूपी सीमा के, यूपी ताई के, उत्तर प्रदेश के, तो वे अपनी मोटर से किसानी के लिए पानी चला रहे हैं।
हाँ।
पानी हम 3 दिन छोड़ के चौथे दिन पानी दे रहे हैं। 3 दिन का हमारा कर्टेल है और अक्टूबर माह में हमारा 2 दिन का कर्टेल था, किंतु सूखा प्रभावित स्थिति को देखते हुए, वर्तमान जल संकट को देखते हुए, चूँकि विगत 3 वर्षों से मानसून औसत से भी कम रहा, इस कारण जल भंडारण हमारे पास कम था, तो 3 दिन का मैंने कर्टेल कर दिया है। हर सेक्टर में चौथे दिन पानी देते हैं। बाकी अब वो जिस दिन पानी मिलता है उसी में लोग अपना भंडारण करके काम चला रहे हैं।
पानी की समस्या थी, हमने माननीय टीकमगढ़ कलेक्टर और माननीय मुख्यमंत्री जी से चर्चा की कि और अब हमारे यहाँ टीकमगढ़ में पानी की काफ़ी समस्या है, तो माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय कलेक्टर सर के आदेश के अनुसार पानी का छोड़ा गया और अभी तक हमारे 4 महीना हमारे बरी घाट में पानी का स्टॉक है और टीकमगढ़ में पानी की समस्या हम नहीं आने देंगे। इसके लिए हमने 10 आदमियों को तैनात किए हैं, बंदूकधारियों को, और उनके पास उनका लाइसेंस भी है।